नमस्कार। मानसून में देरी से छत्तीसगढ़ में अभी और बढ़ेगा पारा, चलती रहेगी लू, इन तीन संभागों में अलर्ट। छत्तीसगढ़ में गर्मी इस समय अपने पूरे चरम सीमा पर पहुंच चुकी है। तापमान में लगातार बढ़ोतरी से लोग काफी परेशान हो रहे हैं। हाई टेम्परेचर गर्मी के बीच मौसम विभाग ने गर्म हवा को लेकर अलर्ट भी जारी किया है और समझाइश भी दी है। मौसम विभाग के मुताबिक रायपुर, बिलासपुर, दुर्ग, सरगुजा, बस्तर संभाग के कई इलाकों में गर्म हवा चलेगी। इसको लेकर अगले चौबीस घंटे तक अलर्ट जारी किया गया है। बता दें कि स्कूलों में प्रवेश उत्सव शुरू होना था, जिससे सरकार ने बच्चों के स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हुए तारीखों को आगे बढ़ा दिया है। प्रदेश में अधिकतम तापमान जांजगीर जिला में छियालीस दशमलव चार डिग्री रहा, वहीं राजधानी रायपुर में पैंतालीस दशमलव तीन डिग्री सेल्सियस दर्ज हुआ। इसी बीच बात करें कि मानसून की स्थिति क्या है या फिर कब होगी बारिश, तो उसकी भी पूरी जानकारी आगे हम इस वीडियो में आपको देने वाले हैं। इससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो Google News Chhattisgarh को सब्सक्राइब कर बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट जरूर कीजिएगा, ताकि ऐसी ही नई जानकारियां आपको मिलती रहे। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दरअसल इस भीषण गर्मी की वजह मानसून में देरी को बताया जा रहा है। मानसून अपने तय समय से पीछे हो गया है, जिसके कारण छत्तीसगढ़ में अभी तक बारिश नहीं हुई है। हालांकि छिटपुट बूंदाबांदी जरूर हुई है, जिसकी वजह से गर्मी और उमस में और ज्यादा इजाफा हुआ है। मौसम विभाग का अनुमान है कि प्रदेश में कुछ दिन और रहेगा गर्म हवा का कहर, दो दिन में कमजोर होगा चक्रवात, फिर मौसम बदलेगा। बता दें कि प्रदेशवासियों को चौबीस जून के बाद मानसूनी राहत मिलेगी। एक द्रोणिका उप हिमालयन पश्चिमी बंगाल से ओडिशा तक विस्तारित है। इससे आज प्रदेश के कुछ स्थानों पर बारिश हो सकती है। एक दो स्थानों में आंधी चलने और आकाशीय बिजली गिरने की भी आशंका जताई गई है। आगामी चौबीस घंटे में मध्य छत्तीसगढ़ के एक दो पॉकेट में लू चलने और रात भी गर्म रहने की चेतावनी दी गई है। मौसम विभाग ने प्रदेश के एक दो स्थानों पर आंधी चलने और आकाशीय बिजली गिरने की आशंका जताई है। मौसम विभाग ने समझाइश दी है कि भीषण गर्मी के बीच पर्याप्त मात्रा में पानी पिएं, हल्के रंग के सूती कपड़े पहने, घर से निकलते वक्त छतरी का उपयोग करें, नींबू पानी, छाछ, ठंडी चीजें खाए पिए, गर्भवती महिलाएं घर से बाहर न निकली, चक्कर या बीमारी महसूस हो तो तुरंत डॉक्टर से सलाह लें। मौसम विशेषज्ञों ने कहा है कि मानसून का प्रवाह मजबूत होगा, क्योंकि उष्णकटिबंधीय तूफान बिपरजॉय गुरुवार शाम गुजरात तट से टकरा चुका है। अब इसकी गति कम हो गई है। दक्षिण पश्चिम मानसून के आगमन की सामान्य तिथि ग्यारह जून है और यह सोलह या सत्रह जून तक पूरे राज्य को कवर कर लेता है। विभाग के मुताबिक अब मानसून के आगे बढ़ने की परिस्थितियां अनुकूल हो गई है, इसलिए उम्मीद की जा रही है कि इक्कीस जून तक मानसून की छत्तीसगढ़ में बस्तर के रास्ते से एंट्री हो जाएगी और चौबीस जून तक रायपुर पहुंचने की संभावना है।